पिछला साल पहली बार स्री बिधी से धान के खेती हम कहले रहें समाने बिधी के छोर के स्री बिधी से खेती करे के लेल हम चिंतित रहें कहला कि स्री बिधी में ज़्यादा मजूर के जरूरी होई तो हम अपना खेत में एक कोना में सिरी बिधी से खेती करे के लिए हम निद्रह लेली सिरी बिधी बीज के उप्चार करे में जनना लगाईज कहला कि अपने घर में बीज उप्चार दस मिलट में काल लगाईज अगर एक कठा के बाद कर जाये था नर्सारी बेश लगाए में आधा दिन के केबल मजूर खरच बढ़ जाये रुपाई में एक दिन के आउर कवनी में आधा दिन के मजूर खरच कम हो जाये कुल मिला के समाने बिधी के बदले स्री बिधी में एक दिन के मजूर खरच बढ़ जाई ची तर ओकरा मोक कवला में एसे हमरा कठा में 50 किलो धान हमरा बढ़ जाई या जिकरा हम 10 रुपई एक किलो से जो रही ची तो हमरा 500 रुपई या फैदा हो या नफ़ा के चलते स्री बिधी में एक दिन के लेवर खरच बढ़ावे के लेल तयार हती वी साल भी स्री बिधी से खेती करे के लेल तयार हती झार बालब बालबो याद यार ट्यार हती झाल झाल झाल